जहें दोस्तों आप देखने डिफेंस गयन यूटूब चनल है दोस्तों आज हम जानेंगे बैबली एन इसकॉर्ट कमपनी जो की बिटेन की हतियार निर्माता कमपनी है क्या वो भारत में अपनी फैक्टरी लगा रही है और जो बैबली एन इसकॉर्ट है अपनी हैं उनके लिए हतियार बनाएगी यह सब कुछ आज जानेंगे हम इस वीडियो में तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्कीप ना करें वीडियो को पूरी अंतक देख दोस्तों बैबली एन इसकॉर्ट जो कमपनी है यह बिटेन की कमपनी है और यह 1790 से हतियार बना रही है पहले यह जो बिटेस आर्मी थी उसके लिए हतियार बनाती थी और बिटेन जो था उसके जो सहयोगी देश थे जो उसके साथ द्यूद में लड़ते थे उनके लिए भी हतियार सप्लाई करती थी बैबली एन इसकॉर्ट को पहचान मिली थी जब इसने एक बहतरीन पिस्ट ले जाती थी तो बैबली एन इसकॉर्ट काफी ज़्यादा फेमस हुई तो अब सवाल उठता है क्या ये इंडिया में खोल रही है अपनी फैक्टरी तो जी हां दोस्तो ये इंडिया में अपनी फैक्टरी खोल रही है सतन्दो हजार 17 में इसने लाइसेंस के लिए license है तो इन्होंने tie-up किया है एक Indian जो company है उसके साथ जिसका नाम है Sial Factory Private Limited इन्होंने उसके साथ tie-up किया है इसके तहत जो उत्तरपदेश का नखलव जिला है वहाँ पे अपनी production facility खोलेंगे उसके तहत ये हतियार भारत को सप्लाई करेंगे बैबली स्कॉर्ट कंपनी है यानि बैबली जो है किसी भी नाम की महताज नहीं काफी यादा famous company है जो हतियार निर्मार करती है खासका जो revolve और के 6 अब आपके अच्छे दिन आने वाले हैं क्योंकि अब बैबली स्कॉर्ट आ गई है सेख आमस आ गई है और जो इंडियन ओर्डियन फैक्टरी बोर्ड है उसको भी अपने हतियारों को अच्छा करना पड़ेगा तो competition बढ़ता जा रहा है और ये direct benefit होगा जो civilians है उनके लिए अगर आपके पास gun license है तो आप थोड़ा wait कर लीजिए सन 2020 तक इसके जो बैबली स्कॉर्ट के जो mostly product market में आने लग जाएंगे ऐसा company का दावा है और आप जाके directly बिजिट कर सकते हैं बैबली एंडियन इसकॉर्ट इंडिया नाम से facebook page भी बना लिया है company में वहा आप